नमस्कार दोस्तों, Big Bull marketing के यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। सो गाइस, वीडियो शुरू करने से पहले प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए। धन्यवाद। तो गाइस, आज हम डिस्कस करें Indiabulls Real Estate के बारे में, क्यों इस शेयर में जो है हमें गिरावट देखने को मिली, क्यों 20 परसेंट ये शेयर क्रैक करेक्ट हुआ और यहाँ से इस शेयर का जो है फ्यूचर क्या है, सारा हम आपके लिए क्लियर कर देंगे। तो गाइस, अगर आप एक निवेशक है या निवेश करने की सोच रहे हैं तो वीडियो जो है अंत तक जरूर देखिएगा, इसमें आपका ही फ़ायदा है। तो गाइस, जो NCLT है उन्होंने जो है इनके जो मर्जर होने वाला था एम्बेसी कंपनी यूनिट्स के साथ, उसे रोक दिया है, उसको जो है अभी के लिए होल्ड पे रख दिया है, जिसकी वजह से गाइस जो मार्केट है काफ़ी नाराज़ रहा और स्टॉक में आपको 20 परसेंट की जो है करेक्शन देखने को मिली, क्योंकि उस मर्जर से काफ़ी उम्मीद लगाई जा रही थी, लेकिन उस मर्जर के रुकने से कंपनी के स्टॉक में हमें करेक्शन देखने को मिला। तो गाइस, अब देखते हैं NCLT क्या जो है आने वाले टाइम में अपडेट देती है, क्योंकि कंपनी के शेयर होल्डर ने उस मर्जर से काफ़ी उम्मीद लगाई हुई थी, लेकिन वो मर्जर डिले हो गया, तो ये काफ़ी नेगेटिव न्यूज़ है, क्योंकि उसमें इन्हें काफ़ी बड़े बड़े एस्टेट ऑर्डर्स मिलने थे उनके साथ मर्जर करने के बाद, लेकिन अब वो नहीं मिलेंगे जब तक इनका मर्जर नहीं होता। गाइस, तो हम आपको जो है एक्सप्लेन करेंगे कि क्यों कंपनी पे हम इतना ज़्यादा बेरिश है और कोई भी अपडेट आता है तो हम आपको बता देंगे गाइस। तो चलिए फंडामेंटल डिस्कस करते हैं। तो गाइस, जब हम इसके फंडामेंटल डिस्कस करेंगे Indiabulls Real Estate के और क्या इसके फंडामेंटल जो इंडिकेट करें, तो गाइस आपको पता है पहले भी हमने आपको इसमें एक बेरिश कॉल दी थी और हमने आपको कहा था कोई भी जो है इसमें लॉन्ग पोजीशंस बनाने की मत सोचना, ये शेयर आपको जो है काफ़ी पेन देगा और आप लोग जो है शेयर में ट्रैप हो जाएंगे। तो गाइस, सबसे पहले ओनरशिप के बारे में बात करें तो सबसे बड़ा रेड फ्लैग यही है गाइस, 87% जो फ्री फ्लोट में अवेलेबल है, ओपन मार्केट में अवेलेबल है, रिटेल इन्वेस्टर का, इंडिविजुअल इन्वेस्टर का 12% जो है वही जो है आपको इंस्टीट्यूट के वहाँ मिलेगा, म्यूचुअल फंड और प्रमोटर्स के वहाँ मिलेगा। तो गाइस, ये सबसे बड़ा रेड फ्लैग है स्टॉक का। वैल्यूएशन इसके आप देख सकते हैं एकदम से जंप कर गई और पी आप देख सकते हैं यहाँ पे 853 के, तो ये जो स्टॉक है वो इस प्राइस पे भी काफ़ी ज़्यादा ओवर वैल्यूड है और काफ़ी ज़्यादा जो है यहाँ पे ओवर वैल्यूएशन कंपनी के स्टॉक की हुई है इस प्राइस पे भी, क्योंकि कंपनी की अर्निंग्स बिल्कुल ही जो है नेगेटिव में है, तो इसका जो स्टॉक प्राइस है इसकी पीई को जो है जस्टिफाई नहीं करता, तो यहाँ पे भी स्टॉक जो है ओवर वैल्यूड है। यहाँ पे आप देखते हैं इस कंपनी की जो ग्रोथ एंड प्रॉफिटेबिलिटी है वो गिरती ही गई है, प्रॉफिट मार्जिन है वो भी गिरते गए। तो आपको तभी कह रहे हैं हम गाइस क्यों इस शेयर से आप निकलिए और क्यों जो है इसकी पी जो है इतनी ज़्यादा ओवर वैल्यूड है, क्योंकि कंपनी के ना ही नेट इनकम बढ़ रही, ना ही प्रॉफिट मार्जिन बढ़ रहा है, ना ही जो है रेवेन्यू बढ़ रहा है। नेट इनकम यहाँ पे आप देख सकते हैं नेगेटिव में गाइस, लॉस में चली है कंपनी। कंपनी का जो ये फाइनेंशियल हेल्थ देख सकते हैं आप गाइस, कंपनी का जो फ्री कैश फ्लो वो नेगेटिव है, कंपनी पे डेप्ट भी है गाइस, कंपनी के जो कैश एंड इक्विवेलेंट्स है वो भी नेगेटिव है। और आपको पता है 20% की गिरावट स्टॉक में कल ही हो गई थी, 20% तकरीबन स्टॉक टूटा था। हमने आपको रीज़न बता दिया है वो क्यों टूटा था। तो गाइस अब हम आपको चार्ट्स में एक्सप्लेन करेंगे इसका क्या सेटअप जो है बन रहा है।
गाइस चार्ट पे यहाँ पे हम आपको सेटअप एक्सप्लेन करते हैं। तो हमने आपको पहले ही कहा था इस शेयर को जो है sell on rise buy on dip कीजिए, क्योंकि इस शेयर में कोई भी जो है कन्विक्शन वाली रैली हमें देखने को नहीं मिली और हमने आपको फंडामेंटल्स पहले ही समझा दिया। आप देख सकते हैं फंडामेंटल्स कितने ज़्यादा वीक है कंपनी का और यहाँ पे आप देख सकते हैं डाउनवर्ड ट्रेंड लाइन जो है स्टॉक की बनी है। तो गाइस इस शेयर का अब जो सपोर्ट बनेगा वो 46 के आसपास बनेगा। अगर वहाँ से जो स्टॉक टूटता है तो स्टॉक जो अपना न्यू लो बनाएगा और जो है इसमें हमें और करेक्शन देखने को मिलेगी। तो अगर 46 से ये सपोर्ट लेता है तो आप वहाँ पे पोजीशंस बना सकते हैं गाइस, वहाँ से फिर से इसमें एक छोटी मोटी रैली हमें देखने को मिल सकती है। तो आप लोगों को यही इसमें जो है टेक्निक अपनानी है guys, buy on dip sell on rise. तो गाइस कंपनी के फंडामेंटल्स एकदम बेकार है, बीटा नेगेटिव में, R S I indicator bearish trend show करे, कंपनी की जो मूविंग एवरेज है उसके नीचे कंपनी का स्टॉक ट्रेड करे। तो मैं आपको यही राय दूंगा इस शेयर को आप जो है अवॉइड ही कीजिए, इस शेयर में आप जो निवेश मत कीजिए। हमने आपको बता दिया फंडामेंटल्स कितने वीक है, तो ये कंपनी आने वाले टाइम में काफ़ी स्ट्रगल जो है करेगी गाइस। तो गाइस ऐसे और वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद गाइस।